Hey, good morning students, my name is Abhilash Sisodia and आज हम शुरू करने वाले हैं हमारे जीके का टेंथ चैप्टर Indian Railways. इसमें Indian Railways के बारे में आपको बहुत सारी चीज़ जानने को मिलेगी, बहुत मज़ा आने वाला है। चलो स्टार्ट करते हैं। So dash is the name of the Indian railway mascot. हमारा Indian Railway का जो मैस्कॉट है उसका नाम है भोलू। ये जो आपको एलिफेंट दिख रहा है, टीसी का कोट पहने एंड कैप लगाए, हाथ में इसके लालटेन है। ये आपने बहुत सारे Railway ऐप्स में देखा होगा, साइट्स पे देखा होगा। तो ये हमारा Railway मैस्कॉट है। बहुत सारी चीज़ों के मैस्कॉट होते हैं, लाइक फीफा वर्ल्ड कप का मैस्कॉट होता है, क्रिकेट वर्ल्ड कप होता है, उसमें भी मैस्कॉट होता है। तो ये हमारा Indian Railway मैस्कॉट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The first passenger train in India run in 1853 from dash to dash. जो हमारी इंडिया की जो फर्स्ट Railway चली थी, आप बता सकते हैं कहाँ से कहाँ चली थी? वो बॉम्बे टू थाने चली थी, ठीक है। जो हमारी फर्स्ट ट्रेन थी 1853, ये सबको पता ही होगा। चलिए next question, dash is the technological marvel of Indian railways running on Western Ghat. Western Ghat side आप लोगों को जो हमारे कर्नाटका, गोवा, तमिलनाडु, इस एरिया में एक बहुत शानदार ट्रेन चलती है, कोंकण रेलवेज़। इस ट्रेन में आपको बहुत सारे सीनरीज, वाटरफॉल्स, बहुत सारे टनल्स देखने को मिलते हैं। मैक्सिमम ट्रेन टनल में से पास होती है, हर जगह हरियाली, बहुत शानदार आपको नज़ारे देखने को मिलते हैं। तो ये कोंकण रेलवेज़ का है, आप लोग प्लीज़ एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा, बहुत अच्छी जगह है। Next question, dash become the second railway in the world to attain heritage status from UNESCO in the year 1999। UNESCO ने 1999 में दार्जिलिंग हिमालयन रेलवेज़ को अपना टैग दिया था कि ये जो Railway है ये वर्ल्ड क्लास चीज़ है। यूनेस्को एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो चीज़ों को टैग देती है कि that was the world best thing, like Mumbai और भीम वाटिका की जो सीनरीज हैं, पेंटिंग्स हैं, उसको बहुत सारी चीज़ों को दिया हुआ है। तो दार्जिलिंग हिमालयन Railway को भी दिया हुआ है। चलिए next question, dash is the oldest functioning steam engine in the world holding a prominent place in the Guinness World Records. Fairy Queen. जो ये फेरी क्वीन है ये हमारा वर्ल्ड ओल्डेस्ट इंजन माना जाता है, जो आज भी वर्किंग है। अगर आपको इसमें ट्रैवल करना है तो आप दिल्ली से अलवर के लिए जाइए, डेढ़ घंटे का सफ़र है, बहुत शानदार है। इसमें आप आएंगे, देखेंगे, आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। Fairy Queen.
The National Rail Museum which focuses on the rail heritage of India is located in New Delhi. जो हमारा Indian Railway म्यूज़ियम है वो हमारा न्यू दिल्ली में। इसमें आप जाइए, बहुत पुराने Railway के इंजन्स हैं, उसके पार्ट्स हैं, कोचेस के पार्ट हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने मिलेंगी। Railway का एक बहुत शानदार म्यूज़ियम है नई दिल्ली में। चलिए next question, the longest running train in India dash cover a distance of 4286 kilometre across 8 state. जो हमारी एक ट्रेन है जो इंडिया में सबसे ज़्यादा लंबी ट्रेन मानी जाती है, आई मीन टू से बहुत लंबा डिस्टेंस कवर करती है। आप जो ये मैप में देख रहे हैं, कन्याकुमारी से देवब्रग जो एक असम में एक प्लेस है, वहाँ तक इतना लंबा ट्रैवल करती है। ये वर्ल्ड की पहली ट्रेन है, सॉरी हमारे इंडिया की फर्स्ट ऐसी ट्रेन है जो सबसे ज़्यादा लंबा सफ़र तय करती है। इसको मान लीजिए आप फोर टू फाइव डेज़ लगते हैं और ये बीना से भी क्रॉस होती है। इसका नाम है विवेक एक्सप्रेस, बहुत अच्छी ट्रेन है। Next question, the rail coach factory of India Indian Railways is located in Kapurthala. Kapurthala में जितने भी हमारे ट्रेन के कोचेस हैं वो प्रिपेयर होते हैं, आप फोटो में देख सकते हैं। जितने भी हमारे राजधानी के कोच मान लीजिए, ये जो हमारी एक्सप्रेस ट्रेन्स हैं, मेल ट्रेन्स हैं, सारे जो कोच हैं वो कपूरथला एक पंजाब में प्लेस है, वहाँ पे तैयार होते हैं। Next question, the diesel locomotive work unit of Indian Railways is located in. जो हमारे डीजल इंजन होते हैं, जो आपने देखे होंगे अशोकनगर में भी डीजल इंजन देखे होंगे, वो वाराणसी में तैयार होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है। Thank you for watching this video. यहाँ हमारा वीडियो ख़त्म होता है। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा एंड हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा।